हेलो फ्रेंड, अगर आपका सपना है IIT ज्वाइन करना तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप स्टडी कर सकते हैं IIT में, वो भी बिना JEE के। तो इसके लिए एडमिशन शुरू हो गया है। तो आइए जानते हैं कि आखिर कैसे हम एडमिशन ले सकते हैं। तो देखिए, IIT जो मद्रास है उसने अपॉर्चुनिटी दिया स्टूडेंट को कि वो बिना JEE के भी IIT में एडमिशन लेके स्टडी कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इसके क्या क्या एलिजिबिलिटी है, फी स्ट्रक्चर, सब कुछ बिल्कुल डिटेल में जानेंगे। तो देखिए यहाँ पे Indian Institute of Technology Madras become an electronic system engineer from IIT Madras without JEE, यानी कि जो IIT madras है इसके द्वारा एक यहाँ पे ऐड दिया गया है जिसमें बताया गया है कि आप इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम इंजीनियर बन सकते हैं, वो भी iit madras से, वो भी बिना JEE के। ठीक है, बिना JEE किए हुए आप कर सकते हैं। देखिए विदाउट JEE यहाँ पे दिया गया है। तो अगर आप क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसका एप्लीकेशन चालू हो गया है। Apply to the IIT Madras BS degree in electronic system, यानी कि आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, यहाँ पे नीचे जो लिंक दिया गया है इसको ओपन करके आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इस लिंक को हम लोग ओपन करते हैं और जानने का कोशिश करते हैं कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सब कुछ, और फी फी स्ट्रक्चर क्या है, तो सब कुछ हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले कोई भी एक वेब ब्राउजर ओपन कर लेते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एक वेब ब्राउजर हम ओपन कर लिए और इसमें आप या तो डायरेक्ट वो लिंक टाइप करके ओपन कर सकते हैं या फिर इसमें आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है, स्टडी डॉट आई I T M, ठीक है, आपको बस ये चीज़ सर्च करना है जो हम आपको बता रहे हैं। ठीक है, study dot I I T M, ये चीज़ आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। ठीक है, और इसको गूगल में ओपन कर लेना है। जैसे ही आप गूगल में इसको ओपन करेंगे, जैसे ही आप इसको गूगल में ओपन करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा और इसका जो सर्च डिटेल है, सर्च रिजल्ट है, वो आपके सामने आ जाएगा। तो देखिए ये ओपन हो रहा है। ठीक है, तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च रिजल्ट आ गया है। ठीक है, गूगल का। इसमें हम आपको जो ऊपर वाला लिंक दिख रहा है आपको बता दें कि इस पर आपको क्लिक करना है, स्टडी एट IITM, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, Indian Institute of Technology Madras जो दिखा रहा है इसका जो लिंक है सबसे ऊपर वाला, इसको आपको ओपन कर लेना है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, इसके बाद से ये ओपन हो जाएगा। तो इसका होम पेज खुल के आ जाएगा। इसमें सब कुछ डिटेल में दिया है, तो सब कुछ चलिए हम लोग जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है iit madras का, ये खुल चुका है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं। ठीक है, इसमें आपको नीचे की तरफ आना है। कहाँ पे? नीचे की तरफ। हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के बारे में बात कर रहे थे, B S in electronic system. तो ये वाला जो दिख रहा है लिंक, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर कहीं भी आप क्लिक कर देंगे तो ये थोड़ा सा देखिए यहाँ पे दिख रहा है B S in electronic system, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जो लिखा हुआ है रेड कलर का, इस पर क्लिक किए तो देखिए ये ओपन होने लगा। ठीक है, ये यहाँ पे ओपन हो रहा है।
तो देखिए ओपन हो चुका है यहाँ पे। अब इसमें हम लोग नीचे की तरफ जाएंगे और इसमें समझने का कोशिश करेंगे कि क्या क्या बताया गया है, सब कुछ बिल्कुल डिटेल में जानने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है डिग्री प्रोग्राम, यानी कि ये जो एक तो डिग्री प्रोग्राम है, एक डिप्लोमा प्रोग्राम है, दो प्रोग्राम यहाँ पे दिया गया है जिसका एलिजिबिलिटी और यहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई भी कर सकते हैं। और सबसे ऊपर ही नोटिफिकेशन देखिए यहाँ पे पॉपअप पे दिखा रहा है, ठीक है, ये टॉगल कर रहा है application open now for July twenty twenty three batch, यानी कि एप्लीकेशन शुरू हो गया जो जुलाई के वाला बैच शुरू हो गया जो 2023 का, उसके लिए। और एप्लीकेशन का लास्ट डेट का बात करें तो 25 जून है, ठीक है, यानी कि आप 25 जून के पहले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसका एक एग्जाम भी होगा, क्वालिफायर एग्जाम, जिसका डेट है सिक्स अगस्त, यानी कि 6 अगस्त 2023 को एग्जाम लिया जाएगा। तो यहाँ पे कुछ चीज़ यहाँ पे नीचे दिया गया है जिसको हम लोग देख लेते हैं। Who can join, यानी कि यहाँ पे दिया गया है कि इसको ज्वाइन कौन कौन कर सकता है। तो anyone who has pass class twelfth और equivalent in any year with physics and mathematics can apply. अगर आप कभी किसी भी ईयर में क्लास ट्वेल्थ कर चुके हैं और आपके पास सब्जेक्ट फिजिक्स और मैथमेटिक्स है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। School student who have appeared for class eleventh final exam with physics and mathematics as their subject of study can apply. अगर आप क्लास इलेवेंथ का फाइनल एग्जाम दे चुके हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि देखिए जून के तक तो मोस्टली सारे स्कूल का एग्जाम हो ही जाता है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं अगर क्लास इलेवेंथ में भी है। और ट्वेल्थ में अगर पासिंग ईयर है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और ट्वेल्थ पास है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी वगैरह दिया गया है, थोड़ा सा और भी चीज़ हम लोग लोग पहले जान लेते हैं। What is being offered, यहाँ पे ऑफर्ड क्या किया जाएगा, तो जो बी एस डिग्री है इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का वो दिया जाएगा, ठीक है। Option to exit earlier with a foundation level certificate और डिप्लोमा, और आपके पास ये भी ऑफर रहेगा कि आप बीच में भी छोड़ सकते हैं, तो उसके में आपको क्या होगा कि फाउंडेशन लेवल का आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी फाइनेंशियल प्रॉब्लम, फैमिली प्रॉब्लम की वजह से अगर आप बीच में क्वाइट करना चाहते हैं तो आप छोड़ सकते हैं। Are there official diploma and degree for IIT Madras, तो यानी कि आप अगर आप ये करेंगे तो ये IIT madras का ऑफिशियल होगा, तो हाँ ये सही है, ठीक है। ये मतलब कि आपको IIT madras का ही जो भी डिग्री मिलेगा वो वहीं से रहेगा। Degree holders become alumni of IIT Madras, यानी कि जिसको ये डिग्री मिलेगा उस पर मतलब मार्क कर दिया जाएगा कि वो IIT madras का एल्यूमिनी है। What is the qualifier process, अब इसका क्वालिफायर प्रोसेस का बात करें तो वो क्या है, तो देखिए चार सप्ताह का आपको कोर्स कराया जाएगा जिसमें चार सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। और उसी बेस पे आपसे एक क्वालिफायर एग्जाम टेस्ट कराया जाएगा जो सिक्स ऑफ अगस्त को होने को है। तो अगर आप उसमें अच्छा करते हैं तो उसका सब कुछ दिया गया और तो आपको वहाँ पे चूज कर लिया जाएगा। देखिए क्लास अगर ट्वेल्थ में है तो आप जो जुलाई वाला बैच है उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, और एलेवेंथ में है और फिर भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं।
अगर कर लेते हैं तो आप अगले साल जो सेमेस्टर, अगला सेमेस्टर शुरू होगा जो 2024 वाला, यानी कि जैसे आप ट्वेल्थ करेंगे तब आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोबारा आपको क्वालिफायर एग्जाम नहीं देना होगा, आप इसी एग्जाम से एलिजिबल हो जाएंगे। अब यहाँ पे what is the structure of program, program का स्ट्रक्चर क्या है तो देखिए the program is split into three level. तो इस प्रोग्राम को तीन लेवल में स्प्लिट किया गया है, तोड़ा गया है। पहला है फाउंडेशन लेवल जो जिसमें आपको 44 क्रेडिट मिलेगा। उसके बाद सेकंड है डिप्लोमा लेवल जिसमें 42 क्रेडिट है, और बीएस डिग्री लेवल जो जिसमें 56 क्रेडिट है। तो टोटल आपको 142 क्रेडिट्स होगा बीएस डिग्री के लिए। तो ये तीन मतलब है, अगर आप मतलब बीच में छोड़ के जाने वालों के लिए भी तोड़ कर बना दिया गया तो बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे एकेडमिक जो पेज है इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं, इसमें थोड़ा सा जानने का कोशिश करते हैं इसमें क्या क्या दिया गया है, ठीक है। तो सब कुछ भी बिल्कुल डिटेल में जानेंगे, बेचैनी नहीं होना है, अच्छे से समझ लेना है, फिर आगे आपको डिसाइड करना है कि आप क्या करेंगे। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर वगैरह दिखाया गया है कि कैसे कैसे qualified assignment and exam foundation level का है। तो यहाँ से आप एग्जिट कर सकते हैं। अगर आपको फाउंडेशन सर्टिफिकेट मिलेगा IITM कोड, ठीक है, IITM कोड का आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। डिप्लोमा लेवल में आपको डिप्लोमा में इन इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का आपको दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें 42 क्रेडिट है। और लास्ट अगर टिक टिकते हैं अगर चार साल तक तो आपको यहाँ पे बीएस डिग्री दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सब सेमेस्टर वगैरह दिया गया है, सेमेस्टर सिस्टम दिया गया, क्रेडिट क्या क्या होगा रिक्वायर्ड अगर आप एग्जिट करना चाहते हैं। और ये अब मतलब जो बीएस डिग्री आप पूरा करेंगे तो चार से आठ साल का है, ठीक है। और यहाँ पे फी वगैरह का बात किया गया कि on pay only for courses you register in each semester refer fee structure. तो यहाँ पे फी स्ट्रक्चर का बात किया गया, तो चलिए हम लोग फी स्ट्रक्चर देख लेते हैं। पहले फी स्ट्रक्चर ही देख लेते हैं, फिर हम लोग बाद में चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको फाउंडेशन पे ही छोड़ देना है तो आपको मात्र एट्टी एट थाउजेंड पैसा देना होगा, और डिप्लोमा करेंगे तो आपको two lakh fifty six thousand, और पूरा अगर करते हैं B S in electronic system तो यहाँ पे five lakh ninety two thousand देना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जनरल कैटेगरी स्टूडेंट का है fee to be paid at each level for general category student, तो उनके लिए ये दिया गया है। और किसके लिए, earn the foundation diploma and B S, और ये किसके लिए, तो जो तीनों डिग्री लेना चाहते हैं उसके लिए। तो सब फी स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, समझ लीजिए, और उसके बाद हम लोग चलते हैं इसके सारे एक एक चीज़ की डिटेल में जानने के लिए। तो चलिए ऊपर की तरफ हम लोग चलते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे एलिजिबिलिटी वगैरह दिया था उसको हम लोग देख लेते हैं। तो एक बार इसे होम में फिर से आ गए, होम में आ गए। अब यहाँ पे हम लोग नीचे की तरफ देखिए आ, आ गया एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी को हम लोग देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, सारी चीज़ समझ लेते हैं, क्योंकि एक एक चीज़ हम लोग को इस वीडियो के थ्रू समझना है। तो सबसे पहले जब आप एलिजिबल हैं तो यहाँ पे पहले डेट वगैरह देख लीजिए, ठीक है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डेट क्या क्या दिया है। तो एप्लीकेशन ओपन हो चुका है जो पच्चीस जून तक अप्लाई होगा, ठीक है। और पहला जो फेज शुरू होगा जो क्लास का वो तीस जून से शुरू हो जाएगा और सिक्स अगस्त को आपका एग्जाम होगा, ठीक है। यानी कि पूरा जुलाई आपका क्लास चलेगा और छः अगस्त को आपको एग्जाम देना पड़ेगा, क्वालिफायर एग्जाम। तो इसमें जब इनरोल और लर्न करना चाहते हैं तो इसके लिए कुछ चीज़ें जो है रिक्वायरमेंट है, तो ये रिक्वायरमेंट अगर आप पूरा कर पाते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंडेटरी सिस्टम स्पेसिफिकेशन है, यानी कि जो आप सिस्टम रखेंगे अपने पास क्या क्या चाहिए, तो हार्डवेयर की ज़रूरत है, यानी कि आपको एक अच्छा तगड़ा वाला पीसी चाहिए, ठीक है, पीसी या लैपटॉप जिस जो एट जी बी रैम वगैरह हो, ठीक है, वन टी बी स्टोरेज हो और साइज़ भी थर्टीन इंच से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और आपके पास वेबकैम होना चाहिए, स्पीकर होना चाहिए, हेडफोन होना चाहिए, ये सारी चीज़ होना चाहिए, माइक भी होना चाहिए। और सॉफ्टवेयर में यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह दिया गया है, जो जो यहाँ पे ये सब आप देख लीजिए। फिर से आपको इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और सिस्टम कॉम्पेटिबिलिटी टेस्ट भी होना चाहिए, ठीक है। और जब आप एग्जाम देंगे तो उस टाइम आपको के पास मोबाइल स्टैंड होना चाहिए और जो भी चीज़ है सैंपल वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ है जो आपको मतलब रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, लर्न करना चाहते हैं, इनरोल करना चाहते हैं। अब आगे बात करते हैं, learner should be able to travel to assign exam centre for quizzes and exam each term, check the list. यहाँ पे एग्जाम का सिटीज़ भी दिया गया है कि कहाँ कहाँ आप एग्जाम का वो कर सकते हैं, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, ऑनलाइन एग्जाम सिटीज यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। व्यू लिस्ट यहाँ से आप लिस्ट देख सकते हैं, ठीक है। View list, current exam city यहाँ पे पूरा इंडिया में दिखाया गया है, कहाँ कहाँ आप किस देश से बिलोंग करते हैं, किस, ठीक है, वहाँ से आप सर्च करके, जैसे यहाँ पे पटना वगैरह भी है, बिहार का पटना है, भागलपुर है, गया है, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, तो ये सब सिटी वगैरह दिखाया गया है, अलग अलग सब जगह का दिखाया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं पूरा लिस्ट वगैरह, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो चलिए बैक चलते हैं। अब एलिजिबिलिटी अप्लाई करने के लिए क्या होना चाहिए, तो शुरू में ही आपको बता दिए थे कि अगर आप क्लास टू एलेवेंथ में हैं तो और पास कर चुके हैं एलेवेंथ का तो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्लास ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये मैटर नहीं करता कि आप क्लास ट्वेल्थ कब किए हैं, ठीक है, यानी कि 2015, 17, 19, 21 जब भी किए हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन प्रोसेस वगैरह यहाँ पे दिया गया है, तो सबसे पहले एप्लीकेशन फ़ी देख लेते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पे सिक्स थाउजेंड दिया गया है, जो जनरल कैटेगरी है, ओबीसी है और ईडब्ल्यूएस है। एस सी एस टी यहाँ पे जो दिया गया है उनका थ्री थाउजेंड है। इस इसमें दो कैटेगरी दिया गया है, तो एक का फिफ्टी हंड्रेड है, एक का थ्री थाउजेंड है। तो आप देख लीजिएगा कि आप किस कैटेगरी में लाई करते हैं, उतना फी आपको एप्लीकेशन फ़ी देना पड़ेगा, ठीक है। मेन जो ज़रूरी होता है डॉक्यूमेंट, यानी कि अप्लाई करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, तो यहाँ पे दिया गया, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट आप देख सकते हैं कि आपको पासपोर्ट साइज फोटो देना पड़ेगा, सिग्नेचर रखना होगा और फोटो आईडी कार्ड होता है, ठीक है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब जिस पे आपका फोटो होना चाहिए और वैलिड डेट ऑफ बर्थ वगैरह, नाम वगैरह होना चाहिए। उसके बाद से कैटेगरी सर्टिफिकेट, यानी कि आप किस कैटेगरी में लाइक करते हैं जिसमें आपको रिजर्वेशन वगैरह मिलता है, तो वो सब यहाँ पे आप उसका सर्टिफिकेट का फॉर्मेट देख सकते हैं, जो नीचे दिया गया है ब्लू कलर का, इसको आप क्लिक करके डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आप को क्या क्या लगेगा, ठीक है। और बाकी चीज़ें यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट लेवल की तरफ, देखते हैं admission to the foundation level, यानी कि जब आप एडमिशन कराना चाहेंगे इस फाउंडेशन लेवल में तो क्या क्या डिटेल है। अगर रेगुलर एंट्री है और एक JEE बेस्ड एंट्री है तो आप तो यहाँ पर बिना JEE के जाना चाहते हैं, यानी कि रेगुलर एंट्री, तो ये डिटेल आप देख सकते हैं, ठीक है। डिटेल में यही दिया गया कि आपको क्वालिफाइड एग्जाम में बैठना है, जिसमें मतलब फोर वीक का जो क्लास चलेगा उसके बेस्ट पे क्वेश्चन आएगा और उस एग्जाम में अगर आप पास करते हैं तो यहाँ पे सब कुछ दिया गया है कि किसमें कितना मार्क्स वगैरह आना चाहिए परसेंटेज के हिसाब से, फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। तो पासिंग क्राइटेरिया वगैरह यहाँ पे दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। पासिंग क्राइटेरिया में यही बताया गया है कि जनरल लर्नर जो है उनको फोर्टी परसेंट चाहिए मिनिमम और फिफ्टी परसेंट जो एवरेज एग्जाम स्कोर होना चाहिए। ये सारी चीज़ यहाँ पे दिया गया है। रिजल्ट का वैलिडिटी भी है, ठीक है, यानी कि इसका वैलिडिटी है तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है कि कब तक वैलिड है ये चीज़ें। उसके बाद से अगर आप एक टेस्ट में फेल हो जाते हैं और दोबारा री अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो रेगुलर एंट्री के लिए, तो इसका भी फी है, ठीक है। जब दोबारा से इतना फी पे करके आप एग्जाम फिर से अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो कैटेगरी वाइज यहाँ पे दोबारा का फी भी दिया गया है, ठीक है। तो JEE बेस्ड यहाँ पे हम इसका बात नहीं करेंगे, बाकी चीज़ें हम लोग बात कर चुके हैं, फी वगैरह भी बात कर चुके हैं। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।